नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग 508 508 के unit 4 का बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न को देखेंगे। इसके पहले के वीडियो में प्रश्न संख्या 1 को और 2 को हम लोग देख चुके हैं। ये प्रश्न संख्या 3 है। यहाँ पर आप प्रश्न देख रहे हैं, आप एक शिक्षक हैं। हम सभी जानते हैं कि जो भी deled कर रहा है सभी एक शिक्षक हैं। बच्चों के एक कला अनुभूति की योजना कैसे बनाएंगे? बच्चों को आप कला अनुभूति करवाना चाहते हैं, इसकी योजना आप कैसे बनवाएंगे, इसके बारे में यहाँ पर हम लोगों को बातें करना है। दोस्तों, कला अनुभूति क्या है कल हम लोग बहुत अच्छे तरह से देख चुके हैं। डांस करना, गीत गाना, मूर्ति बनाना, चित्र बनाना और इन सब कामों से जो खुशी मिलती है वो आपका कला अनुभूति है। तो बच्चों की अनुभूति एवं अधिगम के लिए सार्थक प्रसंग का चयन सबसे पहले किया जाना चाहिए। सबसे पहले सार्थक प्रसंग का चयन किया जाना चाहिए। सार्थक प्रसंग क्या कि आप जो भी टॉपिक चुनना चाहते हैं, चाहे वह चित्र का हो, चित्र बनाना, मूर्ति बनाना, कोई भी चीज़ हो, कविता कहना, कहानी कहना, जो भी हम प्रसंग यानी टॉपिक का चयन करेंगे वह सार्थक होना चाहिए, जिससे बच्चों को कुछ न कुछ नए ज्ञान की प्राप्ति होनी चाहिए। जब बच्चों को जिससे नए ज्ञान की प्राप्ति हो, ऐसे टॉपिक का सबसे पहले हम चयन करेंगे यानी चुनाव करेंगे। यह प्रसंग पाठ्यक्रम के अनुसार होना चाहिए। दूसरी बात कि आपने जो भी टॉपिक चुना वो बच्चों के सिलेबस के अनुसार होना चाहिए, सिलेबस से बाहर नहीं होना चाहिए। जब सिलेबस के अनुसार होगा तो उसे सिलेबस को समझने में आसानी होगी। बच्चों को उनके सार्थक विचारों, बिंबों, भावनाओं और अनुभूतियों को साझा करने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए। हम लोगों को प्रेरित करना चाहिए, बच्चों को प्रेरणा मिलना चाहिए जिससे वे अपने विचार, बिंब, भावना ये सभी को एक दूसरे के साथ साझा कर सके।
उदाहरण के लिए कविता को स्पष्ट करने के लिए या विगत वर्षों से संबंधित किसी अन्य कलाकार द्वारा सृजित कलाकृति की नकल के लिए शिक्षक द्वारा सही और अपेक्षित पर्यावरण उपलब्ध कराना चाहिए। यहाँ पर उदाहरण मैंने दिया है। मान लीजिए आप कविता का पाठ करवाना चाहते हैं या जो गत वर्ष में बच्चों ने कुछ कलाकार द्वारा कुछ अपना कलाकारी से कोई कलाकृति को सृजित किया था, कलाकृति बनाया था, चाहे वह मूर्ति हो, कोई अच्छा सा चित्र हो, नमूना हो या कोई भी चीज़ हो, बच्चों ने बनाया था, तो इसे आप बच्चों को कहते हैं कि इस तरह का नकल करो और खुद से बना के फिर से दिखाओ या इस तरह का कविता का पाठ करो। ये सब करने के लिए एक शिक्षक को चाहिए कि इसके लिए अपेक्षित पर्यावरण, वातावरण का सृजन करे, अच्छा वातावरण का निर्माण करे, तभी बच्चे कविता का पाठ कर पाएंगे या फिर जो दूसरे ने कलाकृति बना के रखा है उसको नकल करके उसके जैसा बना सकेंगे। उसे सभी पहलुओं जैसे उद्देश्यों, कक्षा का स्तर, उपलब्ध सुविधाओं, विद्यार्थियों की संख्या, सामग्री और समय की उपलब्धता उपलब्धता आदि पर विचार करना चाहिए। देखिए, जैसे ही हम कोई टॉपिक चुनाव करेंगे उस टॉपिक से रिलेटेड हमको क्या-क्या देखना पड़ेगा, उद्देश्य कि उस टॉपिक से क्या उद्देश्य की पूर्ति होगी। कक्षा का स्तर, हमको कक्षा का स्तर देखना पड़ेगा। मान लीजिए कोई सात साल का बच्चा है और उसे हम पंद्रहवीं वर्ग, पंद्रहवीं, पंद्रह साल के बच्चा का जैसा हम काम दे देंगे तो यह नहीं कर पाएगा। तो हमको उसका कक्षा का स्तर पहली, दूसरी, तीसरी जो भी कक्षा है कक्षा के अनुसार ही देना चाहिए कि पहली कक्षा का बच्चा ये सब कर सकता है, दूसरी कक्षा का बच्चा ये कर सकता है, आठवीं क्लास का बच्चा ये कर सकता है। तो कक्षा का स्तर को हमको ध्यान में रखना पड़ेगा। हमारे पास क्या-क्या सुविधा उपलब्ध है, हम एक ऐसा टॉपिक चयन कर लेंगे जिसके लिए जो आवश्यक वस्तु है, आवश्यक वस्तु, आवश्यक वस्तुएं इधर मिलेगा ही नहीं, तब क्या होगा? सोचो, बच्चे कर पाएंगे क्या? नहीं, क्योंकि उसको करने के लिए आवश्यक वस्तु चाहिए, आवश्यक सुविधाएं चाहिए, वो आवश्यक सुविधा वहां पर मौजूद नहीं है तो बच्चे चाह करके भी वो कर नहीं सकते। विद्यार्थियों की संख्या, सामग्री की उपलब्धता, समय की उपलब्धता, इस पर भी विचार करना चाहिए।
पाठ्यपुस्तक से बाहर के अन्वेषण करने के लिए बच्चों को समय दें। यदि कुछ ऐसे टॉपिक का चुनाव आपने किया है जो कक्षा से बाहर का है, मान लीजिए आपने बच्चों को सर्वे करने के लिए दिया कि किन किन घरों में दोपहिया वाहन है, किन घरों में चार पहिया वाहन है, किन के लोग साइकिल प्रयोग करते हैं, किन के लोग आज तक साइकिल भी नहीं है। आप आ, ये सर्वे करने के लिए, सर्वेक्षण करने के लिए एक टोला आवंटित कर दिया बच्चों को, तो इसके लिए आपको समय भी तो देना पड़ेगा। अनुभूतियों को बहुसंवेदी नियोजित किया जाना चाहिए और उनमें अवलोकन, अन्वेषण, प्रायोगिकरण तथा सृजन को शामिल किया जाना चाहिए। जो भी आप अनुभूति बच्चों से करवाना चाहते हैं उसमें अवलोकन होना चाहिए, अन्वेषण होना चाहिए, प्रायोगिकरण होना चाहिए, सृजन भी होना चाहिए। शिक्षक को समय सारणी और योजना समय पर भी विचार करना चाहिए कि इसको हम कौन सा समय में दें, फर्स्ट घंटी में दें, सेकंड पीरियड में दें, थर्ड पीरियड में दें, अंतिम में दें, कब इसको अच्छा है। देखिए, एक कला कला अनुभूति वाले चीज़ें जो है, जब बच्चे थक जाते हैं तो करने देने से अच्छा रहता है। अर्थात जो है अंतिम के कुछ पीरियड्स जो होते हैं, अंतिम के जो घंटी होती है, उसमें इन सभी को शामिल किया जाना चाहिए। शिक्षक समुदाय में उपलब्ध विशेषज्ञों जैसे अभिभावकों, कलाकारों, व्यवसाय व्यवसायियों व्यवसायियों को देख सकता है और उनका प्रयोग माने लोगों से सहायता लेकर के बच्चों को कुछ सिखाने के लिए उन्हें उनसे अनुरोध कर सकता है। और वे शिक्षक शिक्षक के साथ मिलकर जो विशेषज्ञ हैं, अभिभावक हैं, कक्षा में आकर बच्चों को कुछ बता सकते हैं जिससे बच्चे कुछ सीख सकते हैं। कला अनुभूति की योजना बनाते समय ध्यान देने वाली बात जो मुख्य एक विचार की क्या करना है, सबसे पहले प्रकरण जो हमने बताया टॉपिक चुनना है, कौन सा टॉपिक होगा, उत्प्रेरक के रूप में सामग्री उप, उपकरणों का प्रयोग करना। आ, हम सभी शिक्षक को उत्प्रेरक के रूप में काम करना है। बच्चे प्रयोग करेंगे लेकिन केवल हम लोग उसका मार्गदर्शन करेंगे, बच्चों को बताएंगे कि आप ऐसा कर सकते हो, ऐसा करना है, लेकिन बच्चे खुद करेंगे। स्थान और समय का संगठन करना, समर्थित पर्यावरण सृजन करना यानी उपयुक्त वातावरण का निर्माण करना। आगे देखिए, प्रदर्शन क्षेत्र के लिए एक दृष्टिकोण के बाद मूल्यांकन के लिए अभिलेख रखना। अब जो भी प्रदर्शन हुआ, हम सभी शिक्षक हैं तो बच्चों का आकलन करना ही पड़ेगा, मूल्यांकन करना ही पड़ेगा, उसका परफॉर्मेंस कैसा था, उसमें क्या त्रुटि रह गई, उसका समाधान कैसे करेंगे, बच्चा किस स्तर तक पहुंच चुका है, आगे मेरा क्या योजना बनाने वाला हूं, क्या बनाना पड़ेगा, इन सभी के लिए मूल्यांकन और आकलन बहुत ही ज़रूरी है। इसके लिए हम लोग को अभिलेख रखना पड़ेगा, उसका रिकॉर्ड यानी मूल्यांकन करके रिकॉर्ड बना करके रखना पड़ेगा।
कार्य के दौरान और समाप्ति के बाद मूल्यांकन अभिलेख रखना। तो दोस्तों, आप लोगों ने इस प्रश्न को देखा। नेक्स्ट वीडियो में आपका ये जो प्रश्न देख रहे हैं, विद्यालय समय सारणी में कक्षा शिक्षा का स्थान क्या है, ये आपका रहेगा 508 का यूनिट चार। धन्यवाद दोस्तों, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और यदि मेरे चैनल पर आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन दबा के रखें ताकि आपकी तैयारी को मैं अच्छे ढंग से करवा सकूं। मैं जो भी वीडियो मैं पब्लिश करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप उसको देख करके लाभ उठा सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।